जहां हम एक अद्भुत यात्रा पर निकलेंगे, जहां हम जानेंगे जागेश्वर मंदिर के इतिहास और इसकी धार्मिक मान्यता के बारे में, ये एक एतिहासिक धरोहर है, जो भगवान शिव की भक्ति का प्रतीक है. तो चलिए, बिना किसी देरी के हम इस खूब सूरत स्थान के रहस्यों की खोज में निकलते हैं। जागेश्वर का क्षेत्र प्राचीन काल से ही एक प्रमुक धार्मिक स्थल रहा है। मंदिर का शिखर और गर्भ ग्रह दर्शनीय है, प्राकृतिक वातावरण। मंदिर चारों और देवदार के घने जंगलों और पहाडियों से घिरा हुआ है, जो इसे एक शान्ति पूर्ण और सुरम्य स्थल बनाता है। आसपास की भोगोलिक विशेशताएं। यहां का वातावरण शान्ति और ध्यान के लिए उप्युक्त है, जिससे भक्त और परियटक दोनों ही आनंदित होते हैं। धार्मिक गतिविदियां। इन में से कुछ प्रमुक मंदिर हैं। एक, जागेश्वर मंदिर, मुख्य मंदिर, दो, महा मृत्युन जय मंदिर, तीन, धन्वंतरी मंदिर, चार, भैरव मंदिर, पाचवा काल भैरव मंदिर। इन मंदिरों में प्राचीन, वास्तुकला और शैव परंपरा की जलक देखने को मिलती है। जागेश्वर मंदिर और इसके आसपास के क्षेत्र का महत्व कई कारणों से है। एन, धार्मिक आस्था भक्तों का मानना है कि भगवान शिव यहां मनुकामनाएं पूर्ण करते हैं, जिससे यहां बड़ी संख्या में श्रद्धालू आते हैं। टू, प्राकृतिक सौंदर्य, देवदार के जंगल और पहाड़ियों का दृष्य इस स्थान को अत्वुत बनाता है, जो पर्यटकों को पाकर्शित करता है। ट्री, हैतेहासिक महत्वा मंदिर, राज़िक वास्ते कलाओर संस्क्रूथी तब एहरा इस थास है, जो इसे एक महत्व को अरोहर स्थल बनाता है। इस सभी कारणों से जागेश्वर मंदिर लोगों को अत्वुत बनाता है। तो दोस्तों, ये था जागेश्वर का अध्वुत दिहाद और इसकी धार्मित मानने है। अगर आपको हमारा यक्षियो पसंद आया हो, पुर्द्रप्या लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल रंगलों कुमाओं को सब्स्क्राइब करने न भूलें, तागी आपको हमारी अग्ली वीडियो की जानकारी मुझेए। धन्यवाद, और फिर मिलेगे एक नई जानकारी और रोमाचर यात्रा के साथ। जानकारी मुझेए।